Module 68 causes of conduct disorder, इसमें अब हम बात करेंगे अबाउट द साइकोलॉजिकल रीजनिंग, यानी कौन से ऐसे साइकोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं uh, जो कि कंडक्ट डिसऑर्डर को डेवलप कर सकते हैं। तो इसके अंदर uh, जो पहली चीज़ है जो साइकोलॉजिकली बच्चे को इफ़ेक्ट करती है, that is the disruptive family functioning. Disruptive family functioning जो है उसका मेन जो क्रक्स है वो ये है कि जो बच्चे की अटैचमेंट है और वो अपने पेरेंट्स के साथ सिक्योर नहीं होगी, वो नॉन सिक्योर होगी। क्योंकि जिस वक्त बच्चों की अटैचमेंट अपने पेरेंट्स के साथ सिक्योर होती है तो उस वक्त वो बहुत से नॉर्म्स जो कि पेरेंट्स एडहेयर कर रहे होते हैं वो उनको कंफर्म करते हैं। लेकिन जिस वक्त बच्चे जो हैं वो अपने पेरेंट्स के साथ उनकी जो बाउंडिंग होती है वो नॉन सिक्योर होती है, तो वो कोशिश करते हैं कि वो प्रिंसिपल्स या वो वैल्यूज़ जो उनके पेरेंट्स जो हैं एडहेयर कर रहे हैं वो उनको एडहेयर ना करें। तो जो सिक्योर अटैचमेंट होती है वो बच्चों के अंदर डेवलप करती है कन्फॉर्मिटी को, जबकि जो नॉन सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल है वो इस किस्म की चीज़ डेवलप नहीं करता, बल्कि रादर जो बच्चे हैं वो लीड करते हैं towards the violation of rules. ठीक है, इसी तरह फैमिली ब्रेकडाउन जो है, यानी अगर जो पेरेंट्स हैं उनके दरमियान में डाइवोर्स हो गया है या कोई मैरिटल जो इश्यूज़ हैं वो डेवलप हो गई हैं और उसकी वजह से स्ट्रेस लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है, तो वो एक बहुत बड़ा रीज़न बनता है बच्चे का कंडक्ट डिसऑर्डर को एग्जिबिट करने में। अगर पेरेंट्स का मैरिटल रिलेशनशिप हॉस्टाइल है, यानी कि पेरेंट्स एक दूसरे की तरफ एग्रेसिव बाउंडिंग रखते हैं, तो वो चीज़ जो है वो बच्चे के ऊपर इफ़ेक्ट करेगी और वो कंडक्ट डिसऑर्डर को डेवलप कर सकता है। इसी तरह अगर ब्रेकडाउन जो है वो किसी और स्ट्रेस की वजह से, जैसे फाइनेंशियल स्ट्रेस की वजह से हुआ है, तो वो चीज़ भी बच्चे को इफ़ेक्ट करेगी और बच्चा जो है वो कंडक्ट डिसऑर्डर डेवलप कर सकता है। हाउएवर रिसर्चर्स ये भी एक्सप्लेन करती हैं कि जिस वक्त पेरेंट्स जो हैं वो ब्रेकअप करते हैं और जो बच्चा है वो मदर के साथ या फादर के साथ किसी एक के साथ रहना शुरू करता है, तो बच्चा क्या कंडक्ट डिसऑर्डर एग्जिबिट करेगा या नहीं करेगा, ये बहुत हद तक इस चीज़ के ऊपर बेस करता है कि उसका जो फादर है वो हॉस्टैलिटी में किस तरह का था। अगर उसका फादर हॉस्टाइल था तो इट मे पॉसिबल कि जो बच्चे के कंडक्ट प्रॉब्लम के इश्यूज़ हैं वो कंटिन्यू रहें, और अगर फादर हॉस्टाइल नहीं था तो इट माइट पॉसिबल कि वो एक चेंज आए और बच्चे का जो कंडक्ट के इश्यूज़ हैं वो आना बंद हो जाएं। इसी तरह।
पेरेंटल मेंटल इलनेस, ये कहा जाता है कि अगर मदर को किसी किस्म की साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर हो, मिसाल के तौर पर डिप्रेशन है, या मदर के अंदर ख़ुद जो है मूड डिसऑर्डर है, या जो फादर है वो ख़ुद एंटी सोशल पर्सनालिटी है, तो बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि वो यही बिहेवियर जो है वो घर के अंदर एग्जिबिट करते हैं और उसकी वजह से जो बच्चा है वो वो वाला बिहेवियर लर्न कर लेता है। लेकिन इसके साथ साथ ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये भी देखना है कि बच्चा कितनी देर तक उनके साथ इन कांटेक्ट रहता है, कितना टाइम पीरियड एक दिन में उसके साथ स्पेंड करता है। तो ये चीज़ जो है ये सर्टन टाइम इफ़ेक्ट करती है कि आइदर बच्चे का जो कंडक्ट बिहेवियर है, कंडक्ट डिसऑर्डर है, वो उसके बिहेवियर में एग्जिबिट करेगा या नहीं करेगा। देन हार्श पेरेंटिंग, अगर पेरेंट्स जो हैं वो बहुत हार्श हों बच्चे के ऐसे बिहेवियर्स की तरफ जो कि सोशली अप्रूव्ड नहीं है और उसको बड़ी हार्श पेरेंटिंग दी जाए और उसको बहुत बुरे तरीके से डिसिप्लिन करने की कोशिश की जाए, यानी पॉजिटिव पनिशमेंट को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाए, तो बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि जो बच्चा है उसके कंडक्ट इश्यूज़ जो हैं वो रिज़ॉल्व ना हो बल्कि वो ज़्यादा डेवलप होना शुरू हो जाएं। तो जो हार्श पेरेंटिंग है या जिसके अंदर जिसमें फ़िज़िकल अब्यूज़ जो है वो पेरेंट्स की तरफ से बच्चे के ऊपर अगर एक्सरसाइज हो रहा है तो उसकी वजह से बहुत हद तक चांसेस हैं कि बच्चा जो है वो कंडक्ट डिसऑर्डर की तरफ के बिहेवियर जो हैं वो एग्जिबिट करना शुरू कर दे। इसी तरह इनएडिक्वेट सुपरविजन, ये कहा जाता है कि जो बच्चे हैं जो कंडक्ट डिसऑर्डर है वो उन बच्चों के अंदर ज़्यादा होता है जहाँ पर पेरेंट्स जो है वो अप्रोप्रिएटली उनके बिहेवियर्स को सुपरवाइज़ नहीं कर रहे होते। या आ, मिसाल के तौर पर अगर एक बच्चा है और उसे पता है कि मेरे फादर ने रात को बारह या एक बजे से पहले घर में नहीं आना और मेरी मदर ने ऑफिस से आकर आठ बजे सो जाना है, तो इट इज़ लेस लाइकली कि अगर आपने बच्चे का कर्फ्यू का टाइम रात के नौ बजे रखा है तो वो उसे एडहेयर करे। चूँकि उसे पता है कि उसके फादर ने एक बजे से पहले नहीं आना और उसे पता है कि उसकी मदर ने आठ बजे सो जाना है, तो इट मे पॉसिबल कि वो कर्फ्यू का टाइम जो नौ बजे का है उसे एडहेयर नहीं करेगा। तो लैक ऑफ सुपरविजन जो है सर्टन टाइम बच्चे के अंदर इस किस्म के बिहेवियर जो है वो एग्जिबिट करने में आ, की एक वजह बनती है। इसी तरह अगर बच्चे ने किसी को हिट किया और पेरेंट्स ने उस चीज़ को इग्नोर कर दी तो दैट्स मीन कि जो पेरेंट्स हैं उन्होंने आ, उसको प्रॉपरली उस प्रॉब्लम को एक्नॉलेज नहीं किया और उसको डिस्कस नहीं किया, ठीक है, जिसकी वजह से बच्चा जो है हो सकता है कि कंडक्ट डिसऑर्डर को इन फ्यूचर भी जो है और वो कैरी ऑन करता रहे। Thank you.